हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ श्वेता और Shweta's Kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं बनाऊंगी dosa और idli के साथ खाने वाली दो तरह की चटनी। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। पहले हम बनाएंगे चना दाल और नारियल की चटनी। चलिए इसका रेसिपी जान लेते हैं। सबसे पहले लेंगे एक पैन। पैन को गर्म कर लेंगे और इसमें तीन चम्मच के करीब चना दाल डालेंगे। इसे रोस्ट कर लेंगे। इसे रोस्ट करने में मुझे पाँच से सात मिनट का टाइम लगा है। इसे मीडियम फ्लेम में ही रोस्ट करें। देखिए चना दाल का कलर चेंज हो गया है, ये रोस्ट हो चुका है। अब गैस का फ्लेम बंद कर दें और इसे एक अलग बर्तन में निकाल दें। अब चना दाल में एक कप के करीब पानी डालकर इसे थोड़ा सॉफ्ट होने के लिए छोड़ दें। पंद्रह से बीस मिनट में ये सॉफ्ट हो जाता है। चना दाल सॉफ्ट हो चुका है, इसका पानी अलग कर दी हूँ। अब इसे ग्राइंड करेंगे। चना दाल को जार में डाल दी हूँ। अब इसमें चार लहसुन की कलियाँ, जितना तीखा पसंद हो उतना मिर्च और एक कप के करीब फ्रेश कोकोनट डालकर इसे ग्राइंड कर लें। फर्स्ट टाइम ग्राइंड करने के बाद जार का ढक्कन हटाएं, उसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करें और हाफ कप इतना पानी डालकर फिर से ग्राइंड कर लें। इसका स्मूथ पेस्ट तैयार कर लें। चटनी ग्राइंड हो चुकी है, जार का ढक्कन हटा लें। मुझे चटनी का कंसिस्टेंसी इतना ही पसंद है। यदि आपको और पतला चाहिए तो इसमें थोड़ा पानी ऐड करके इसका पतला पेस्ट तैयार कर सकते हैं। चटनी पीस चुकी हूँ। अब इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लें। अब इसमें तड़का लगाएंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक तड़का पैन। अब इस पैन में एक चम्मच के करीब तेल डाल देंगे और तेल गर्म हो जाने के बाद इसमें एक चम्मच राई डाल देंगे। अब इसमें एक सूखी हुई लाल मिर्च डालूंगी। मेरे पास यहाँ राउंड वाली लाल मिर्च है, आपके पास ये ना हो तो आप कोई भी लाल मिर्च डाल सकते हैं। इसमें अब पाँच से सात करी के पत्ते डाल दें। तड़का तैयार हो गया है। अब इसे चटनी में डाल देंगे। चना दाल और नारियल की चटनी तैयार है। अब चलिए कारा चटनी बनाते हैं। एक पैन लेंगे, उसमें एक चम्मच तेल डालेंगे। तेल गर्म हो जाने के बाद उसमें एक चम्मच चना दाल डाल देंगे और एक चम्मच उड़द की दाल डाल देंगे। अब इसमें दो लाल मिर्च डाल देंगे और इन सबको रोस्ट कर लेंगे लो फ्लेम में। गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसमें चॉप्ड ऑनियन हाफ डाल देंगे। चार लहसुन की कलियां भी डाल देंगे। अब इन सबको सौटे कर लेंगे।
प्याज सॉफ्ट हो चुका है। अब इसमें एक फाइन चॉप टमाटो डाल देंगे। टमाटर को भी साथ में सौटे कर लेंगे। onion और टमाटो सॉफ्ट एंड मैशी हो चुका है। अब इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे, फिर इसे ग्राइंड कर लेंगे। ठंडा हो चुका है। अब इन सबको जार में डाल दें। स्वाद अनुसार नमक ऐड करें और खट्टा करने के लिए एक चम्मच इमली का पल्प डाल दें और थोड़ा सा पानी डालकर इसका स्मूथ पेस्ट तैयार कर लें। कारा चटनी ग्राइंड कर चुकी हूँ। देखिए इसका स्मूथ पेस्ट तैयार हो चुका है। इसे निकालकर एक बाउल में शिफ्ट कर लें। अब तड़के की तैयारी करेंगे। यहाँ मैं ली हूँ एक तड़का पैन, उसमें एक चम्मच तेल डाली हूँ। तेल गर्म हो जाने के बाद उसमें एक चम्मच राई डाल दें। हाफ चम्मच उड़द की दाल डाल दें और इसमें सात से आठ करी लीव्स भी डाल दें। तड़का तैयार हो चुका है। अब इसे कारा चटनी में डाल दें। कारा चटनी भी तैयार है। इसे dosa या idli के साथ एंजॉय करें। दोनों चटनी की रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। Thank you.